हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि bhinn ka guna और bhinn ka bhag को कैसे बनाया जाता है। देखिए, सबसे पहले सीखेंगे bhinn ka guna को बनाने के लिए। देखिए, इसका नियम होता है कि संख्या को आप ऊपर ऊपर नहीं काट सकते हैं और संख्या को नीचे नीचे नहीं काट सकते हैं। देखिए, संख्या को आप तिरछा तिरछी काट सकते हैं या फिर आप संख्या को ऊपर नीचे काट सकते हैं। देखिए, अगर नीचे आप दो से काटते हैं तो ऊपर भी आपको दो से काटना होगा। दो से छः को काटें, यह कट जाएगा तीन बार में। दो से चार को काटें, यह कट जाएगा दो बार में। अब देखिए, आपको देखना है कि संख्या तिरछा तिरछी कट रहा है कि नहीं। देखिए, यहाँ पर दो से तीन नहीं कटेगा और तीन से दो भी नहीं कटेगा। देखिए, अगर संख्या नहीं कटेगा तो आपको ऊपर ऊपर वाले संख्या का गुना करना है और नीचे नीचे वाले संख्या का भी गुना करना है। यानी दो से गुना दो में करें तो यह हो जाएगा चार, तीन से गुना तीन में करें तो यह हो जाएगा नौ। यानी इस प्रश्न को हल करें तो इसका आंसर आ जाएगा चार बटा नौ। तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। देखिए, इसको भी आप ऊपर नीचे काट सकते हैं। दो से दो को काटें, यह कटेगा एक बार में। दो से छः को काटें, यह कट जाएगा तीन बार में। यहाँ पर देखिए चार और आठ है, यह दोनों संख्या चार से कट जाएगा। चार से चार कट जाएगा एक बार में, चार से आठ कट जाएगा दो बार में। यहाँ पर देखिए तीन है और इसके बट्टा में नौ है, यानी यह दोनों संख्या तीन से कटेगा। तीन से तीन कट जाएगा एक बार में, तीन से नौ कट जाएगा तीन बार में। अब आपको देखिए यहाँ पर देखना है कि संख्या तिरछा तिरछी कटेगा कि नहीं। देखिए यहाँ पर ऊपर में तीन है और यहाँ पर नीचे में भी तीन है, यानी यह दोनों संख्या जो है एक एक बार में कट जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कोई भी संख्या नहीं कटेगा। तो यहाँ पर देखिए जो भी संख्या ऊपर में है इसका हम लोग आपस में गुना करेंगे। एक से गुना एक में करें यह होगा एक, एक से गुना एक में करें तो यह हो जाएगा एक। अब देखिए हम लोग एक से गुना करेंगे दो में तो यह हो जाएगा दो, दो से गुना एक में करें तो यह हो जाएगा दो। यानी इस प्रश्न को हल करें तो इसका आंसर आ जाएगा एक बटा दो। तो चलिए अब हम लोग bhinn ka bhag को बनाने के लिए सीख लेते हैं। तो देख सकते हैं पर तीसरा प्रश्न है जो कि bhinn ka bhag का है। तो देखिए आपको सबसे पहले लिखना है आठ बटा छः को। यहाँ पर देखिए भाग का चिन्ह है तो इसको आपको गुना के रूप में बदल लेना है। देखिए जब भी भाग का चिन्ह गुना के रूप में बदलता है तो इसके बाद वाला जो भी संख्या होगा इसको आपको पलट देना है, यानी दो चल जाएगा ऊपर और चार आ जाएगा नीचे। अब देखिए आपको यहाँ पर गुना को बनाना है।
दो से छः को काटें, यह कट जाएगा तीन बार में। दो से आठ को काटें, यह कट जाएगा चार बार में। देखिए यहाँ पर ऊपर में चार है और यहाँ पर नीचे में चार है, यह दोनों संख्या एक एक बार में कट जाएगा। अब देखिए यहाँ पर तीन है और यहाँ पर दो है, यह दोनों संख्या आपस में नहीं कटेगा। तो देखिए यहाँ पर जो भी संख्या ऊपर में है इसका हम लोग आपस में गुना करेंगे। एक से गुना दो में करें तो यह हो जाएगा दो, तीन से गुना एक में करें तो यह हो जाएगा तीन। यानी इस प्रश्न को हल करें तो इसका आंसर हो जाएगा दो बटा तीन। तो चलिए अब हम लोग चौथा प्रश्न को हल करते हैं। तो देख सकते हैं पर चौथा प्रश्न है, इसको हल करने के लिए सबसे पहले आपको नौ बटा तीन को लिखना है। यहाँ पर देखिए भाग का चिन्ह है तो यह बदल जाएगा गुना के रूप में। देखिए जब भी भाग का चिन्ह गुना के रूप में बदलता है तो इसके बाद वाला जो भी संख्या होगा यह संख्या आपस में पलट जाता है। यानी देखिए नीचे वाला संख्या चल जाएगा ऊपर और ऊपर वाला संख्या आ जाएगा नीचे। यहाँ पर देखिए भाग का चिन्ह है तो इसको भी आपको गुना के रूप में बदल देना है। देखिए भाग का चिन्ह यहाँ पर भी गुना के रूप में बदल गया तो इसके बाद वाला संख्या जो भी होगा यह भी संख्या आपस में पलट जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो भी संख्या है इसका हम लोग आपस में गुना को करेंगे। यानी देखिए तीन कट जाएगा एक बार में, तीन से नौ को काटें यह कट जाएगा तीन बार में। यहाँ पर देखिए दो से दो यह कटेगा एक बार में, दो से छः को काटें यह कट जाएगा तीन बार में। यहाँ पर देखिए छः और चार यह संख्या दो से कट जाएगा, दो से चार कट जाएगा दो बार में, दो से छः कट जाएगा तीन बार में। अब देखिए यहाँ पर कोई भी संख्या आपस में नहीं कटेगा। तो यहाँ पर देखिए जो भी संख्या ऊपर में है इसका हम लोग आपस में गुना करेंगे। तीन से गुना तीन में करें यह होगा नौ, नौ से गुना तीन में करें तो यह हो जाएगा सत्ताईस, एक से गुना एक में करें तो यह होगा एक, एक से गुना दो में करें तो यह हो जाएगा दो। यानी इस प्रश्न को हल करें तो इसका आंसर आ जाएगा सत्ताईस बटा दो। तो चलिए अब हम लोग पांचवा प्रश्न को हल करते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे चार बटा तीन को, यहाँ पर देखिए गुना में है दो बटा छः, यहाँ पर देखिए भाग का चिन्ह है तो इसको बदलेंगे गुना के रूप में। देखिए इसके बाद वाला जो भी संख्या होगा यह पलट जाएगा, यानी तीन चल जाएगा ऊपर और आठ आ जाएगा नीचे। देखिए यहाँ पर नीचे में है तीन और यहाँ पर देखिए ऊपर में है, यह दोनों संख्या एक एक बार में कट जाएगा। दो से दो कट जाएगा एक बार में, दो से छः कट जाएगा तीन बार में। यहाँ पर देखिए चार है और यहाँ पर आठ, यानी चार कट जाएगा एक बार में और आठ कट जाएगा दो बार में। अब देखिए यहाँ पर कोई भी संख्या आपस में नहीं कटेगा। अब यहाँ पर देखिए जो भी संख्या ऊपर में है इसका हम लोग आपस में गुना करेंगे।
एक से गुना एक में करें यह होगा एक, एक से गुना एक में करें यह होगा एक। अब देखिए नीचे में है एक से गुना तीन में करें यह होगा तीन, तीन से गुना दो में करें तो यह हो जाएगा छः। यानी इस प्रश्न को हल करें तो इसका आंसर आ जाएगा एक बटा छः। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि bhinn ka guna और bhinn ka bhag को कैसे बनाया जाता है।